ब्रह्म के हिसाब से नहीं, तो ब्राह्मण अलग है, ब्रह्म अलग है। सो ब्राह्मणाय हितम ब्राह्मण हितम। गोभ्यः हित, किसका हित करने वाले हैं? गाय का हित करने। अगर एक गाय है तो गाय, बहुत सारे गाय है तो गोभ्यः, गोभ्यः हितम गोहितम। तो ये गोहितम कैसे हो गया? गोभ्यः, गोभ्यः हितम, ये गोभ्यः ये पूर्व पद है, ये विस्तृत ये है, विग्रह वाक्य है। तो विग्रह वाक्य मूल वाक्य क्या हो गया? गोभ्यः का मूल है गो, तो हितम जोड़ दिया हो गया गोहितम। विभक्ति ही लुप्यते इति यत्र तत्र समासा, तो विभक्ति का लोप हो गया और इधर हमने बना दिया गोहितम। तो ऐसे हमने कर दिया इधर चतुर्थी तत्पुरुष समास। अभी हम देखेंगे पंचमी तत्पुरुष समास। पंचमी भयेन, ये इसका क्या है? सूत्र है। सो मतलब क्या है, जब जब भय व पर्यायवाची शब्द आएगा तभी कौन सा योग होगा? पंचमी होगा। जैसे कि देखो, चोरात, व्याघ्रात, सिंहात, वृकात। किससे डर रहे हो, किससे डर लग रहा है, ओके, तो उसको लगेगा पंचमी। सो जिस डर है इसलिए उसको पंचमी लग रहा है, डर इधर है इसलिए उसको पंचमी लग रहा है। देखिए अभी चोरात भयम चोर भयम, चोरात भयम, चोरात का मूल पद हो गया चोर। चोरात का अभी हम विभक्ति लोप कर देंगे तो हो गया चोर। भयम जो है नपुंसकलिंग प्रथमा विभक्ति एक वचन है तो हमने लिख दिया चोर भयम। व्याघ्रात भयम व्याघ्र भयम। सिंहात भीत भीतः, कोई डरा है, सिंह से कोई डर रहा है, सिंहात भीतः सिंह भीतः। सः बालः सिंहात भीतः, सिंहात भीतः सिंह भीतः। वृकात भीतिः, वृकात भीतिः लांडगा, वृकात भीतिः वृक भीतिः। तो भीतिः भीतः भयम भयम, कुछ भी पर्यायवाची शब्द आने दो तो क्या आएगा? पंचमी। सो पंचमी आ जाएगा, पंचमी भयेन, ये इसका सूत्र है। अभी हम देखेंगे षष्ठी तत्पुरुष समास। तो जो शब्द नहीं है, जो शब्द को देखिए मैं पहले से ले लेती हूँ, द्वितीया में जो शब्द आ रहे थे, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, जो शब्द आ रहे थे उन सबको शब्द को छोड़कर अगर कोई शब्द आ गया तो हम उसको सबको क्या लगाएंगे? षष्ठी। इसलिए समास में ज़्यादा से ज़्यादा हमें षष्ठी तत्पुरुष समास के उदाहरण ज़्यादा से ज़्यादा मिलते हैं। कि देख लीजिए उदाहरण था, पंचमी में हमने कर दिया पंचमी भयेन, चतुर्थी में कर दिया हमने चतुर्थी तदर्थार्थ बलि हित सुख रक्षित ही आ गया तो चतुर्थी। और एक बार देखिए चतुर्थी कब आएगा? चतुर्थी तदर्थ, तदर्थ किसके लिए? तदर्थ बलि हित सुख रक्षित ही आ गया तो आएगा चतुर्थी। अगर भय आ गया तो आ गया पंचमी। कर्तृकरणे तृतीया, कर्तृकरणे तृतीया, साधन आ गया, कोई साधन आ गया तो उसको आ गया तृतीया। अभी द्वितीया को किसको आएगा? और एक बार तृतीया आएगा, ये वो देख लीजिए। पूर्व सदृश समानार्थ कलह निपुण मिश्र श्लक्षण ही आ गया तो आ गया तृतीया। तृतीया तत्कर्थन गुणवाचनेन आ गया। सरौती के साथ कौन सा साधन यूज कर रहे हैं इसके लिए आ गया तृतीया। द्वितीया के लिए आया आ गया द्वितीया श्रित अतीत पतित अत्यस्थ प्राप्त आपन्न ही आ गया द्वितीया। तो ये शब्द के लिए द्वितीया, ये शब्द के लिए तृतीया, ये शब्द के लिए चतुर्थी, पंचमी। अगर कोई शब्द नहीं है और वैसे ही आ गया तो हम उसको षष्ठी तत्पुरुष समास कहते हैं। कोई भी नहीं है तो उसको हम षष्ठी कहते हैं। तो षष्ठी का सूत्र क्या है? सूत्र षष्ठी ही है। नराणां पतिः नरपतिः। सीतायाः पतिः क्या आ जाएगा? सीतापतिः। सीतापति कौन है? राम है। विद्यायाः आलयः आ गया विद्यालयः। अभी इसका विभक्ति ही लोप्यते इति यत्र तत्र समासः। अभी हमने इसका विभक्ति कैसे लोप कर दिया देखो। नराणाम तो नर इसका मूल शब्द पति ही ले लिया तो हो गया नरपति। विद्या अधिक आलय हो गया विद्यालयः। हिमस्य अधिक, अभी इधर संधि बन गया है देखिए, हिमस्य आलयः, हिमस्य आलयः किसका घर है? हिम का घर है। हिम, हिम मूल शब्द ले लिया हिम, इधर का ले लिया आ, तो बन गया हिमालय। तो ये संधि हमने बना के समस्त वाक्य बना दिया हिमालय। सो समास बनाना है भी समास बनाना भी सरल है और उसका विग्रह भी और भी सरल है। दशरथ पुत्र, तो कैसे करेंगे? किसका पुत्र है? दशरथ का पुत्र है। तो काके की क्या है? संबंधार्थे षष्ठी, तो संबंध है ना, इसलिए हम इधर क्या लगाएंगे? दशरथस्य पुत्रः। राजमाता, किसकी माता है? राजा की माता है, तो हम इधर क्या है? संबंध है, तो इस इधर हम क्या लिखेंगे? राज्ञः माता राजमाता। राजपुत्रः, किसका पुत्र है? राजपुत्र है, तो हम इधर क्या करेंगे? संबंधार्थे षष्ठी, राज्ञः पुत्रः राजपुत्रः, इसलिए हम इसको सबको हम क्या कहेंगे? षष्ठी तत्पुरुष समासः, संबंधार्थे षष्ठी। अभी हम सप्तमी तत्पुरुष समास देखेंगे। सो सप्तमी में क्या रूल है? सप्तमी शौंडैः, शौंडैः, शौंडैः मतलब शौंडादिगण। शौंडादिगण में जो कोई शब्द आता है उस सब को हम क्या करेंगे? सप्तमी लगाएंगे। शौंडादिगण, शौंडादिगण इसको क्यों नाम पड़ा? शौंड ये इसका गण का प्रथम शब्द है, इसलिए उसको शौंडादिगण ऐसे नाम पड़ा है। शौंडादिगण के सभी शब्दों को सप्तमी लगेगी, सप्तमी शौंडैः। तो कौन से कौन से शब्द है? अक्षेषु शौंडः, अक्षेषु शौंडः इति अक्षशौंडः। तो अक्षशौंडः कौन है? क्या आप जानते हैं अक्ष मतलब क्या है? पासो, पासा खेलना। पासा कौन खेलता था? शकुनी, शकुनी मामा खेलता था ना। शकुनी मामा पूछता भी था महाभारत में, किसको पूछता था? दुर्योधन को। क्या आप जानते हैं दुर्योधन और कौरव क्या करते थे? खेलते थे ना पासे। तो शकुनी क्या पूछता था? भांजे कितना? तो क्या बोलता था दुर्योधन? मामा पाँच, मामा बारह। तो शकुनी मामा इतना चतुर था, इतना शौंड था, इतना शौंड था कि वो बराबर से अगर उसने तीन बोला तो तीन ही डालता था, चार बोला तो चार ही डालता था। तो चौंड का अर्थ क्या है? चंट है, चंट। चंट मतलब क्या है? धूर्त, क्लेवर, यस, चंट। तो चंट कौन हो गया? शकुनी मामा हो गया, है ना। तो ताश आप जानते हैं? ताश, पत्ते, पत्ते, क्या आप पत्ते खेलते हैं ताश? अगर आप चतुर आदमियों के साथ अगर पत्ते खेल रहे हो, एक्का, राजा, रानी, तो उनके पास ही आएंगे। आप कितना भी उतना वो शौंड से, शौंड से, शौंड से पत्ते पिसेगा, पिसेगा, पिसे, तासे वो पिसेगा, पिसेगा कि आपको खाली एक एक धुर्री तिर्री ऐसे ही आ, आ, आएंगे। और जो शौंड है ना, जो क्लेवर है ना, जो शौंड से पत्ते पत वो तासे गिन रहा है ना, उसको क्या होगा? बहुत अच्छी तरह से वो तासे गिनेगा और आपको क्या बना देगा? मूर्ख बना के वो खुद शौंड से खेलेगा। तो शौंड का अर्थ है चतुर। तो अक्षेषु शौंडः अक्षशौंडः। अक्ष मतलब क्या है? पासों में चतुर। पासे खेलना जानते हो? देखो एक बार खेल लो। तो किसमें कुशल है? कार्ये कुशलः कार्य कुशलः, कार्ये कुशलः कार्य कुशलः। तो कुशल आ गया इसलिए सप्तमी आ गई, श्रेष्ठ आ गया इसलिए सप्तमी आ गई, निपुण आ गया इसलिए सप्तमी आ गई। तो ये सभी जो है ये कौन से गण में आ गए? शौंडादि गण में आ गए। शौंड कुशलः, कुशलः श्रेष्ठः निपुणः, ये शब्द जो है ये शौंडादि गण में आ गए। ये किसने बताया है हमें? पाणिनि ने बताया है। एक बार अगर पाणिनि ने बता दिया तो हो गया। अभी तो आपको शौंडादि गण मतलब मैंने बता दिया, लेकिन उन्होंने तो ऐसे बता दिया कि सप्तमी शौंडई ही, इसका अर्थ तो सबको आपको मालूम नहीं है, इसलिए मैंने पीछे जाके आपको बताया कि शौंडादि गण में क्या है। शौंडादि गण में अगर ये शब्द आ गए तो वो हो जाएगा सप्तमी। रणे कुशलः रणकुशलः, रणे कुशलः, तो रण मतलब युद्ध, वो जो वॉर्स होते हैं ना उसमें वो चतुर है, बहुत चतुर है। तो रणे कुशलः रणकुशलः। मुनीषु श्रेष्ठः मुनिश्रेष्ठः। वीणा निपुणः, तो वीणा निपुणः हम कैसे करेंगे? वीणायाम निपुणः वीणा निपुणः। तो वीणा में वो क्या है? निपुण है। तो ये, ये है समस्त पद और ये है विग्रह पद। बाय मिस्टेक मैंने इधर लिख दिया है, तो ये है पूर्व पद और ये है उत्तर पद, ये उसका हो गया वीणा निपुणः। तो इस तरीके से हमने जो है समास का सब विभक्ति तत्पुरुष पढ़ लिया है। तो और एक बार जान लीजिए विभक्ति तत्पुरुष में पीछे से जान लेते हैं। सप्तमी शौंडई ही, सप्तमी विभक्ति कब आएगी? शौंड कुशल श्रेष्ठ निपुण आ गया तो सप्तमी आ जाएगी, संबंधार्थे षष्ठी आ जाएगी, पंचमी भयेन आ जाएगा। और चतुर्थी तत्पुरुष समास हम कब लगाएंगे? चतुर्थी तदर्थार्थ बलि हित सुख रक्षित आ गया तो चतुर्थी आ जाएगी। कर्तृकरणे तृतीया आ जाएगा। तृतीया में और एक जो नियम है वो देख लेंगे। पूर्व सदृश समानार्थ कलह निपुण मिश्र लक्षणै, अगर ये पद आ गए तो हो जाएगा तृतीया। तृतीया तत्कर्थेन गुणवाचनेन जो है, जो साधन है उसको भी क्या लगेगा, जिसके, जिसके है प्रयोजन से हमें कुछ मिल रहा है तो उस प्रयोजन को भी हमें लगेगा तृतीया। और द्वितीया कब लगेगी?
श्रित, अतीत, पतित, अत्यस्थ, प्राप्त, आपन्न ही अगर आ गया तो क्या हो जाएगा? द्वितीय विभक्ति हो जाएगी। अभी देखो बुक में आपको है मेघान अत्यस्तः, मेघात्यस्तः, तो मेघान आत्यस्तः, मेघों से घिरा हुआ, तो उसको घिरा हुआ, अत्यस्तः मतलब घिरा हुआ, तो हो जाएगा मेघात्यस्तः। अभी आप ये मेरे नोट्स भी ले लीजिए और उसके साथ टेक्स्ट बुक का भी नोट्स पढ़ लीजिए। विभक्ति तत्पुरुष, विभक्ति तत्पुरुष के बाद में एक मैं स्मॉल टेस्ट लूँगी, उसके बाद में अब अव्ययी भाव समास हम पढ़ेंगे और द्वंद्व समास पढ़ेंगे। धन्यवादः।